Hi everyone, welcome back to the my channel. My name is Anil और node js की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं एक मॉडल की। मॉडल कैसे डिफाइन करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, एक एग्जांपल के साथ सब कुछ देखने वाले हैं। बट उससे पहले अगर आपको ये नहीं पता कि एक node js की एप्लीकेशन को MongoDB के साथ कनेक्ट कैसे करते हैं, तो हमारी पिछले वाली वीडियो देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, क्योंकि मॉडल का यूज़ डेटाबेस के साथ कनेक्ट करने के बाद ही होता है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दूंगा आपको जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर करा था। हमने एक यहाँ पे कलेक्शन बना रखी थी डेटाबेस से कनेक्ट करने के बाद में। डेटाबेस का नाम था ट्यूटोरियल और कलेक्शन का नाम था यूज़र्स। ठीक है, तो ये और यहाँ पे हमने कनेक्शन का कोड लिख रखा था, तो इसी कोड को मैं कंटिन्यू करूँगा, बट इसके अंदर कुछ चेंजेस नहीं करूँगा। हमारी एक नई फाइल ही बनती है मॉडल की। ऑलराइट, तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि मॉडल होता क्या है। उसके बाद में हमें एक जो हमारी कलेक्शन बनी हुई है ना, ये वाली कलेक्शन बनी हुई है, इसके नाम से ही हमें एक फ़ाइल बनानी है और वही उसका नाम होता है। उसको कुछ मोंगो का पैकेज इंपोर्ट करना है, फिर कुछ स्कीमास डिफाइन करने हैं और फिर मॉडल हमारा एक्सपोर्ट कर लेंगे हम। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन कि मॉडल होता क्या है। ठीक है, देखो, जब आप कोई भी डेटाबेस के साथ कनेक्शन करते हो आपकी node js का या फिर PHP का या फिर किसी भी लैंग्वेज का, तो उसके अंदर डेटाबेस की टेबल के हिसाब से या फिर कलेक्शन के हिसाब से एक मॉडल बनता है। उसके अंदर उसका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर डिफाइन होता है। ठीक है, स्ट्रक्चर मतलब क्या? स्ट्रक्चर मतलब कि अगर मैं यहाँ पे आता हूँ, जैसे कि ये हमारा एक कलेक्शन का एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है। ठीक है, तो उसके अंदर आईडी है, आईडी किस टाइप के, नेम किस टाइप का, ईमेल आईडी किस टाइप की है, एड्रेस किस टाइप का, टाइप से मतलब कि वो बूलियन वैल्यू है, नंबर वैल्यू है, स्ट्रिंग है, वेर कैर है, क्या है। तो सारी की सारी चीज़ें हम डिफाइन करते हैं उसके मॉडल के अंदर, ताकि जब भी हम डेटाबेस के अंदर डाटा सेव करते हैं, फेच करते हैं, तो हमें कुछ प्रॉब्लम ना आए। ठीक है, और ये खाली मोंगो के अंदर नहीं बनता, ये हर किसी के अंदर बनता है, चाहे वो PHP हो या फिर कुछ भी हो, चाहे वो कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो, उसके अंदर मॉडल की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। ऑलराइट, सो अब हम सबसे पहले एक फाइल बनाते हैं हमारी कलेक्शन के नाम से। हमारे कलेक्शन का नाम है यहाँ पे यूज़र्स। सो तो मैं एक फाइल जो बनाऊंगा, जो मेरा मॉडल होगा वो भी मेरा यूज़र्स के नाम से ही होगा। सो सिंपली मैं यहाँ पे लिखता हूँ users.js। Alright, तो इसके अंदर मैं एक कांस्टेंट ले लेता हूँ और कांस्टेंट का नाम रखता हूँ मैं बेसिकली मोंगोज, और इसके अंदर मैं रिक्वायर्ड करता हूँ मोंगो को ही, रिक्वायर्ड मोंगोज। ऑलराइट, सो मोंगो यहाँ पे इंपोर्ट करने के बाद में हमें एक और कांस्टेंट ले सकते हैं, फिर लेट वेरिएबल जो भी मर्जी ले सकते हो आप। लेट से मैं इसका नाम डिफाइन करता हूँ यूज़र स्कीमा। ऑलराइट, और यहाँ पे एक मोंगो का एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ, न्यू मोंगोज डॉट स्कीमा। आपको आराम से अब इसका अपने आप ही इंटेलिजेंस के हिसाब से मिल जाएगा वो। और जो ये स्कीमा फंक्शन होता है ये एक अपने आप में ऑब्जेक्ट लेता है। ऑब्जेक्ट के अंदर हम वही सारी चीज़ें डिफाइन करते हैं जो यहाँ पे आपका एक टेबल के जो स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। So ID, name, email ID और एड्रेस, ये सारी की सारी चीज़ें हमें यहाँ पे डिफाइन करती हैं। तो सबसे पहले मैं लूँगा ID underscore ID, underscore क्यों? क्योंकि जो मोंगो के अंदर जो आईडी लेते हैं वो अंडरस्कोर करके ही लेते हैं हम, ठीक है। आईडी हो गई है, और जो आईडी होती है ना वो मोंगो का एक ऑब्जेक्ट टाइप का ही होता है वो, ठीक है। सो यहाँ पे लिखेंगे mongoose dot schema dot type और type dot object, I think, yup, object ID, right. So इस तरीके से हम इसको डिफाइन करते हैं। बाद में हमारा नेम आ गया, नेम हमने बेसिकली यहाँ पे स्ट्रिंग ही लिया था, तो इसको स्ट्रिंग डिफाइन कर सकते हैं। आप देख सकते हो कि नेम, ईमेल आईडी और एड्रेस है, वो तीनों के तीनों स्ट्रिंग है, राइट। सो मैं यहाँ पे ईमेल, उसको भी मैं बेसिकली स्ट्रिंग ले सकता हूँ। Then उसके बाद में एड्रेस को भी मैं यहाँ पे स्ट्रिंग ही ले सकता हूँ, ऑलराइट। सो ये डिफाइन करने के बाद में हमें इस मॉडल को एक्चुअली एक्सपोर्ट करना होता है। सो मैं यहाँ पे लिखूंगा नॉर्मली मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट और इसके अंदर लिखूंगा मैं मोंगोस डॉट मॉडल और सबसे पहले हमारी जो कलेक्शन का नाम होता है वो यूज़र्स, then उसके बाद में जो हमने यहाँ पे यूज़र स्कीमा बनाई है वो यूज़र स्कीमा, ऑलराइट। सो इस तरीके से हमारा मॉडल बन गया है। और यहाँ पे तो आपको दिख रहा हो कि ऐप क्रैश हो रही है, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हो गई, बट don't worry, इसको हम अगले वाली वीडियो के अंदर ही देखेंगे। हमारा मॉडल यहाँ पे परफेक्टली फाइन है, उसमें कुछ प्रॉब्लम है नहीं, Alright. So thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। Bye bye, take care.